दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ सर्दी के मौसम में गर्मा गर्म tomatosoup. इसके लिए दो कप पानी मैंने डाल दिया है, इसमें कुछ कटे हुए टमाटर, अब इसमें हम साथ में डाल दूँगी थोड़े से कटे हुए ये अदरक के टुकड़े, थोड़े से लहसुन और थोड़े से ये काली मिर्च, दो लौंग, एक स्टार, अब ये दालचीनी और थोड़े से तेज़पत्ता, कुछ धनिया के डंडल। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़े से नमक। अब इसको ढककर 10 मिनट के लिए उबलने के लिए छोड़ देंगे। इसको आप कुकर में भी एक सीटी लगा सकते हैं, मैंने कढ़ाई में किया। अब देखिए 10 मिनट हो गए, अच्छे से उबाला उबल गई है ये। इसको ठंडा करने छोड़ देंगे। इसको ठंडा होने के बाद हम इसमें से ये दालचीनी, स्टार और ये तेज़पत्ता को हटा देंगे। अभी इसको हम मिक्सी जार में डालकर इसके हम पीस लेंगे। देखिए भैया ऐसे हमने पीस लिया, इसको अब हम छान लेंगे। इसमें से जो भी बचे होंगे सारे हम निकल जाएगा, तो स्मूथ सा सूप बनकर रेडी हो जाएगा। देखिए इसको हमने इस तरह छान लेंगे चम्मच से अच्छे से चलाते हुए। देखिए छान लिया हमने। अब इधर कढ़ाई गरम करने के लिए रख दिया है मैंने। इसमें मैं अब डाल दूँगी थोड़ी सी देसी घी। आप इसमें बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप वेट लॉस के लिए सूप पीना चाहते तो इस, इसके, इसके प्रोसेस को आप स्किप कर सकते हैं। टमाटर का अच्छे से उबाल दीजिएगा, ऐसे हो, हो जाएगा। अब देखिए इसमें इस लहसुन को थोड़ा सा कलर चेंज होने तक हम इसको भून लेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे ये tomatosoup. इसको अच्छे से चलाते रहेंगे उबाल आने तक। देखिए अच्छे से उबाल आ गई है इसमें। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी सफ़ेद वाली नमक, थोड़ी सी काला नमक। काला नमक ऑप्शनल है, अगर डालेंगे तो बहुत अच्छा स्वाद आएगा। नमक हमने पहले भी डाल रखा उबालते समय भी, इसीलिए ज़रा ध्यान से ही डाल लीजिएगा। देखिए बढ़िया से उबाल आ गई। अब इसको थोड़ा गाढ़ा करने के लिए, रेस्टोरेंट स्टाइल बनाने के लिए अब हम इसमें डाल देंगे ये कॉर्नफ्लोर में थोड़ा ठंडा पानी डालकर हम इसको अच्छे से पेस्ट बना लेंगे। अब हम इसको थोड़ी थोड़ी करते हुए सूप में डाल देंगे। एक साथ डाल देंगे तो फिर ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। हम जिस हिसाब का हमें चाहिए उस हिसाब के नहीं हो पाएगी, इसलिए थोड़ी थोड़ी डालते हुए हम इसको चलाते जाएँगे। फिर हमको पता चल जाएगा हमें कितना गाढ़ा रखना है। ये कॉर्नफ्लोर डालने के बाद एक, एक डेढ़ मिनट ही इसको उबाल लीजिएगा, क्योंकि ज़्यादा उबालने से ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। कॉर्नफ्लोर डालने के बाद ज़्यादा देर नहीं पकाना इसे। देखिए बढ़िया सा गाढ़ा हो गया हमारा सूप पीने के लिए बढ़िया। अब आप इसमें नूडल्स को तल कर डाल सकते हैं, ब्रेड क्रम्स भी डालकर खा सकते हैं इसमें। इसको ऐसे भी आप इसके मज़े ले सकते हैं। मेरे बच्चे खूब शौक से पीते हैं इसे। सर्दी के मौसम में हर दूसरे दिन मेरे पास ये tomatosoup ज़रूर बनता है घर पे। देखिए बढ़िया सा हमारा रेस्टोरेंट स्टाइल tomatosoup बनकर रेडी है घर की, Healthy और Tasty. देखिए दोस्तों एक बार ज़रूर ट्राई कर लीजिएगा ये वाला सूप को, बहुत ही Tasty बनकर तैयार होती है। अगर आपको अच्छा लगा तो कमेंट में ज़रूर लिख लीजिए।